Very good morning, modern stars. How are you all? I hope you all are good and you all are safe also. Class fifth आज हम पढ़ने वाले हैं उर्दू में चैप्टर थ्री का part-3. चैप्टर थ्री में हमने गुलाब का पौधा चैप्टर पढ़ा ना। गुलाब का पौधा चैप्टर में क्या थी स्टोरी? दो बच्चे हैं, एक है अहमद और इरम। दोनों ने क्या किया, गुलाब का पौधा लगाया और इरम अपने पौधे को डेली पानी देती थी, अहमद नहीं देता था। ठीक है, आगे क्या हुआ वो देखते हैं और उसके बाद आप अपना होमवर्क देखिएगा। आज आपको होमवर्क में क्या करना रहेगा। First of all everyone open your book. Open सबक थ्री। सबक थ्री क्या है? गुलाब का पौधा। ये गुलाब का पौधा, ये स्टोरी हमने पूरी रीड कर ली थी, है ना। और आपने अपने होमवर्क में फिल इन द ब्लैंक्स कर लिया है। अब आज आपको होमवर्क में सवाल जवाब करना है। ओके, सवाल जवाब करने के लिए आप पहले बुक में, अपनी कॉपी में, नोटबुक में, ओके, मेंशन करेंगे सबक तीन। कैसे लिखोगे सबक? ये सबक तीन और उसके नीचे सबक का नेम मेंशन करोगे। ठीक है, गुलाब का, गुलाब का पौधा, पौधा। ये मेंशन करने के बाद उसके बाद सवाल जवाब लिखोगे। पहला लिखोगे सवाल एक। कैसे मेंशन करोगे सवाल? सवाल एक और ये सवाल लिखोगे क्या है? इरम और अहमद दोनों किस फूल का पौधा लाए, और उसके आगे क्वेश्चन मार्क। उसके बाद सवाल लिखने के बाद जवाब लिखोगे आप। जवाब में लिखोगे गुलाब का। किसका पौधा लेके आए थे? गुलाब का ना। तो आप जवाब में लिखोगे गुलाब का अलिफ का। बस इतना आंसर में लिखना है। ठीक है, जवाब मेंशन करना है, जवाब एक गुलाब का। और अच्छे से सारे स्टूडेंट राइट करेंगे। ओके, अच्छी हैंड राइटिंग में गुलाब का। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सवाल नंबर दो, ऐसे मेंशन करिएगा सवाल दो। सवाल दो में हम देखते हैं क्या है। दोनों ने पौधा कहाँ लगाया? दोनों ने पौधा कहाँ लगाया था बताइए? घर के आंगन में, है ना। तो आप आंसर में यही राइट करोगे कि घर के आंगन में, ये राइट हुआ है।
घर के आँगन में, यहाँ से यहाँ तक, घर के आँगन में। जवाब दो, मेंशन करके जवाब दो, घर के आँगन में। ये सेकंड लाइन में है आपका आंसर। फिर सवाल तीन क्या है हमारा? इरम का पौधा क्यों खुशबू देने लगा? खुशबू कब आने लगती है? जब पौधे में फूल निकल आते हैं ना, तो आंसर में लिखोगे जवाब में क्योंकि उसमें फूल निकल आए थे। कैसे लिखोगे? जवाब तीन, क्योंकि क्योंकि उसमें उसमें लिखने के बाद आगे लिखोगे फूल निकल निकल आए थे। निकल ऐसे लिखोगे, ठीक है, आए थे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सवाल नंबर चार हमारा क्या है? सवाल नंबर चार है, पौधों में हमारी तरह क्या होती है? पौधों में हमारी तरह क्या होती है? जान होती है। तो क्या आप आंसर लिखोगे? जान होती है। पौधों में हमारी तरह ही जान होती है। सेम एंड जवाब में आपको पौधों में हमारी तरह यहाँ तक लिखना है, बस क्या की जगह आप क्या लिख दोगे? जान। पौधों में हमारी तरह जान होती है। नेक्स्ट सवाल पाँच क्या है हमारा? अहमद का पौधा क्यों मुरझा गया? क्योंकि अहमद ने अपने पौधे का ख्याल नहीं रखा। क्या लिखोगे? क्योंकि अहमद ने अपने पौधे का ख्याल नहीं रखा। ऐसे लिखोगे जवाब पाँच। जवाब पाँच। जवाब में क्या लिखोगे? क्योंकि क्योंकि अहमद ने अपने पौधे का ख्याल नहीं रखा रखा। ओके?
I hope इतना आपको समझ में आ गया होगा, आपको सवाल जवाब सारे समझ में आ गए होंगे कैसे राइट करने हैं। जिसको कोई कन्फ्यूज़न होगी वो व्हाट्सअप ग्रुप पे अपना क्वेश्चन पूछेगा और सारे स्टूडेंट्स अपना होमवर्क कंप्लीट करके सेंड करेंगे। Okay, thank you and have a nice day. जिसको भी आंसर नहीं मिलेगा, सारा आंसर्स बुक में है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप कॉपी पेन लेके बैठिएगा साथ में अपने और वीडियो देखते जाइएगा। कुछ पहला क्वेश्चन राइट करिएगा, फिर वीडियो पॉज करके आंसर राइट करिएगा, इस तरह से। ओके, जब भी वीडियो देखिए तो आप कॉपी पेन के साथ बैठिए ताकि किसी भी सब्जेक्ट की वीडियो देख, ताकि जो इम्पोर्टेंट उसमें बताया जाए वो आप फ़ौरन नोट कर लो। Okay, thank you and have a nice day.